नमस्कार दोस्तों, Nitya Exam Pointer में आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। इस प्लेटफॉर्म के द्वारा मैं Raj Rastogi आप सभी को इतिहास विषय को पढ़ाऊंगा और मेरा यह प्रयास रहेगा कि आपको जितने बेहतर तरीके से हो सके और जितने सरल शब्दों में हो सके इतिहास की जानकारी दी जाए, जिससे आप विभिन्न परीक्षाओं में इसका भरपूर उपयोग कर सकें। जैसा कि आप सभी को पता है कि इतिहास एक सदाबहार विषय माना जाता है और प्रत्येक परीक्षा में कुछ ना कुछ मात्रा में इसका वेटेज ज़रूर रहता है। लेकिन कुछ ऐसे एग्ज़ाम्स हैं जिसमें इतिहास का वेटेज बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है। जैसे आप देखते हैं civil services जो एग्ज़ाम है उसमें इतिहास का वेटेज एक ठीक-ठाक मात्रा में माना जाता है और उसी के साथ साथ विभिन्न प्रकार के एग्ज़ामों में इतिहास के विभिन्न विषयों को, टॉपिक्स को पूछा जाता है। तो मैं कोशिश करूंगा कि इस प्लेटफार्म के माध्यम से जितने सिस्टमेटिक और साइंटिफिक तरीके से हो सकता है आपको इतिहास विषय की जानकारी दी जाए और यह कोशिश की जाए कि आपको इतिहास को समझने में किसी भी प्रकार का कोई डाउट, शक या संदेह ना रहे। इसके लिए मैं आप सभी को एक बेहतर वे में, एक अच्छे कॉन्सेप्ट के साथ और एक साइंटिफिक अप्रोच के साथ वह हर बिंदु बताऊंगा जो कि आपके एग्जाम के दृष्टि से इम्पॉर्टेंट है या भविष्य में उस टॉपिक से उसको पूछे जाने की संभावना है। लेकिन ये सब मैं अकेले कर नहीं पाऊंगा, इसके लिए मुझे आप सभी का भरपूर सहयोग, साथ व आशीर्वाद चाहिए, जिससे कि मैं अपने इस इतिहास की क्लास को लगातार आपके समक्ष प्रस्तुत कर सकूं और आपको एक बेहतर से बेहतर कंटेंट और कॉन्सेप्ट बता सकूं। देखिए दोस्तों, जैसा आप सभी जानते हैं कि इतिहास एक बहुत बड़ा विषय है। अगर हम इसको देखें तो इसका रेंज प्राचीन काल से लेकर के और विश्व इतिहास तक जाता है। लेकिन जो अधिकतर एग्ज़ाम हैं उसमें जो क्वेश्चन पूछने का दायरा है या क्षेत्र है वो प्राचीन भारत से लेकर आधुनिक भारत तक आते हैं और इस दायरे में हमको विभिन्न टॉपिक्स को पढ़ना होता है। लेकिन यह ज़रूरी नहीं है कि सारे टॉपिक या सारे बिंदु हमको एक समान पढ़ने हैं, क्योंकि हर बिंदु का, हर टॉपिक का एक अपना महत्व है और सबका अलग वेटेज है। लेकिन यदि हम कुछ विषय को आइडेंटिफाई करेंगे तो हम ये पाएंगे कि कुछ टॉपिक्स इतिहास से ऐसे हैं जिनसे क्वेश्चन पूछने का जो दायरा है वो एक डेप्थ की मांग करता है, एक एनालिटिकल अप्रोच की मांग करता है और उसके साथ साथ एक अच्छे प्रकार के कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी की मांग करता है। और यदि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है, यदि आपको चीज़ों की बेहतर समझ है, यदि आप चीज़ों को बेहतरीन तरीके से समझा सकते हैं, समझ सकते हैं और उसको लिंक कर सकते हैं, तो आप आसानी से क्वेश्चन को हैंडल कर लेंगे। क्योंकि आप जैसे जानते हैं जिस प्रकार से कंपटीशन का ट्रेंड बदलता आ रहा है, अब आप किसी भी क्वेश्चन को अगर आपको टैकल करना है, हैंडल करना है, तो आपके उस क्वेश्चन को, उस टॉपिक को विभिन्न डायमेंशन से कवर करना पड़ेगा। अगर आप विभिन्न तरीके से उसको लिंक कर पाएंगे तब आप आसानी से उसको समझ पाएंगे और आसानी से उसको बता पाएंगे। तो इसमें मैं अपने तरीके से 200% का पूरा जोर लगाऊंगा और आपसे मेरा निवेदन है कि आप इसमें पूरे एनर्जी के साथ अपना बहुमूल्य समय दीजिए, जिससे कि मैं इस प्लेटफॉर्म के थ्रू आपको बेहतर से बेहतर कंटेंट प्रोवाइड करा सकूं, जो आपके एग्जाम की दृष्टि से बेहतर से बेहतर हो। और यदि आप हमारा सहयोग ऐसे ही करेंगे और आप यदि हमारा साथ देंगे तो कुछ दिनों के अंदर आपको लगेगा कि आपको इतिहास एक अलग तरीके से समझ में आ रहा है, जिसका कारण यह होगा कि मैं खुद कोशिश करूंगा कि आपको सरल, सारगर्भित और वैज्ञानिक तरीके से चीज़ों को बताया जाए, जिससे आपकी अंडरस्टैंडिंग का लेवल एक बेहतर किस्म का हो जाए और आप इतने रोचक तरीके से चीज़ों को समझ जाएं जिससे आपको लगे कि इतिहास तो हमारी फिंगर्स पे है। मतलब मेरे कहने का ये है कि जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, जब आपको चीज़ों की बेहतर समझ होगी, तो उससे होगा क्या, step by step gradual improvement के साथ एक दिन ऐसा आएगा कि जब आपको लगा कि हाँ, अगर मैंने कहा कि आप सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में बताइए, वैदिक काल के बारे में बताइए, तो आपको लगेगा हाँ ये चीज़ें मेरी फिंगर पे हैं कि सिंधु घाटी में समाज कैसा था, धर्म कैसा था, कला के क्या आस्पेक्ट थे, क्या विशेषताएं थी, आखिर सिंधु घाटी सभ्यता का इम्पोर्टेंस क्यों इतना ज़्यादा है। तो ये सब क्यों हो पाएगा जब आप हमारे साथ कुछ समय देंगे और पूरी एनर्जी के साथ इसको बार-बार देखेंगे, समझेंगे और जो भी आपकी क्वेरीज हैं हमसे पूछेंगे। तो मैं प्रयास करूंगा कि आपकी हर क्वेरी को एज सुन एज पॉसिबल जितनी जल्दी हो सके उसको आपको बताया जाए और जितनी बेहतर तरीके से हो सके आपको हर टॉपिक के हर बिंदु को बेहतरीन तरीके से डिलीवर किया जाए, जिससे आप उसका अधिकतम से अधिकतम उपयोग अपने एग्जाम में कर पाएँ और जिससे आपके एग्जाम में जो मार्क का कॉस्ट बेनिफिट रेशियो है वो आपके फेवर में होता चला जाए। तो ये तो आज का हमारा इंट्रोडक्टरी या इंट्रोडक्शन टाइप का लेक्चर है। तो इसमें हम जनरली देखेंगे कि हम किन-किन चीज़ों पे फोकस करते हुए अपने पूरे इतिहास को अध्ययन करेंगे और किन-किन विषय पे हम लोग आपस में बात करेंगे। आप जो भी आपके सजेशंस होंगे, जो भी आपके कमेंट होंगे, जो भी क्वेश्चंस होंगे, मैं कोशिश करूंगा जितने बेहतर से बेहतर तरीके से हो सके आपको बताया जाए और जितनी जल्दी हो सके आपके आंसर्स को रिप्लाई किया जाए। जैसे आप सभी को पता है कि इतिहास का रेंज बहुत बड़ा है, लेकिन फिर भी कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट माने जाते हैं। तो हम लोग एक सीक्वेंस में प्राचीन काल से शुरू करते हुए टॉपिक्स को आधुनिक काल तक जाएंगे। जैसे आपको पता है, यदि हम प्राचीन काल से चीज़ों को शुरू करें तो आपको पता है सिंधु घाटी की सभ्यता, वैदिक काल, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, महाजनपद काल, मगध, मौर्य काल, गुप्त काल, वर्धन काल, राजपूत काल। उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि सल्तनत काल आ जाएगा। सल्तनत काल के विभिन्न प्रकार के डायमेंशन, विभिन्न प्रकार के एस्पेक्ट के बारे में हम लोग बात करेंगे। उसके साथ साथ हम लोग ये भी देखेंगे कि किस प्रकार हम लोग मुगल काल को पढ़ेंगे, उसके विभिन्न प्रकार के डायमेंशंस को कवर करेंगे, उसके विभिन्न प्रकार की नीतियों को देखेंगे, उसके विभिन्न प्रकार के शब्दावलियों को देखेंगे। और इसके बाद जब हम इसके आगे बढ़ेंगे तो हम लोग आधुनिक काल की तरफ जाएंगे। आधुनिक काल में हम लोग देखेंगे कैसे अंग्रेज, डच, पुर्तगाली, फ्रेंच कंपनियों का भारत में आगमन होता है, उनकी पॉलिसीज़ क्या-क्या रहती हैं, कैसे उनका विस्तार भारत में होता है, फिर किस प्रकार ब्रिटिश जो कंपनियां थी वो धीरे-धीरे भारत पर अधिकार करना शुरू कर देती हैं और एक समय ऐसा आता है जब पूरे भारत उनके शासन में आ जाता है और फिर वो भारत से रिलेटेड विभिन्न प्रकार की आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक नीतियों को इम्प्लीमेंट करती हैं। क्या-क्या उनका प्रभाव होता है, क्या उससे लाभ हानियाँ होती हैं, उसको देखेंगे। उसके साथ-साथ हम देखेंगे कैसे कैसे भारत में जब ब्रिटिश एम्पायर पूरी तरीके से इस्टेब्लिश्ड हो जाता है तो क्या यहाँ पे सुधार होते हैं, चाहे वो सामाजिक सुधार हो, धार्मिक सुधार हो, कैसे यहाँ पे राष्ट्रवाद का उदय होता है, कैसे उदारवादी युग का उदय होता है, कैसे कैसे उग्रवाद का युग आता है, उसके साथ साथ क्रांतिकारी युग आता है, गांधी जी का दौर आता है और विभिन्न प्रकार के एक्ट और विभिन्न प्रकार के रिफॉर्म्स होते हैं जो हम लोग एक सिस्टमेटिक तरीके से स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को देखेंगे। और फिर आप देखेंगे कि ब्रिटिश शासन के बहुत अधीन बहुत सारे संवैधानिक विकास होंगे। उसमें आप एक्ट देखेंगे, जैसे आप देखेंगे सत्रह सौ तिहत्तर एक्ट, अट्ठारह सौ तेरह का एक्ट, अट्ठारह सौ तैंतीस का एक्ट, उसी के साथ साथ उन्नीस सौ नौ, उन्नीस सौ उन्नीस, इन सब एक्ट को हम लोग देखते जाएंगे। और फिर एक समय बाद हम लोग देखेंगे वामपंथ का क्या नेशनल फ्रीडम से लिंक हो रहा है, क्या रिलेशन है वामपंथ और राष्ट्रीय आंदोलन में, और उन्नीस सौ सैंतालीस के आसपास की घटनाओं में कैसे कैसे चीज़ें बदल रही हैं, क्या परिवर्तन हो रहा है, क्या चीज़ें पहले से आ रहे हैं उनमें सुधार हो रहा है। इन सब चीज़ों को देखते हुए हम लोग पूरा आधुनिक भारत का अध्ययन करेंगे। और मेरा प्रयास रहेगा कि आपको एक बेहतर तरीके से इन सारी चीज़ों की समझ विकसित कराई जाए। और हम देखेंगे कि किस प्रकार से हम इन सारे टॉपिक को एक सिस्टमेटिक तरीके से अपने माइंड में ऐसे इसको एकदम चार्ट की तरीके से, ऐसे एकदम मैप की तरीके से इसको एकदम ऑब्जर्व कर ले, एकदम इसको इस तरीके से सीख लें कि कभी भी ज़रूरत पड़े तो हम उसको एक बार अपने माइंड को रिवाइज़ करें और तुरंत फिर सामने वाला किसी भी प्रकार का क्वेश्चन करता है या एग्जाम में किसी भी प्रकार के क्वेश्चन आते हैं तो हम उसको आसानी से टैकल कर लें। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। कल से हम लोग नियमित मिलेंगे और एक बेहतर कंटेंट के साथ मिलेंगे। आशा करता हूं कि आप लोग पूरा हंड्रेड परसेंट सहयोग देंगे और मैं अपने टू हंड्रेड परसेंट एनर्जी के साथ आपको बेहतर कंटेंट डिलीवर करूंगा। तब तक के लिए जय हिंद।